दोस्तों, आज हमारा वन्डर टिप्स चैनल का जो ब्लॉग है, वो लाया है कि हम डाइबिटीज को कैसे कंट्रोल करें। हम जैसा की जानते हैं, बहुत ही ज्यादा डाइबिटिक बिमारी ये चारों तरफ फैल चुकी है। हम क्यों ना इस पर कंट्रोल करें। और इसको कंट्रोल करने के लिए सबी लोग अपनी अपनी तरफ से कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो नाकाफी है। सबसे बड़ी चीज डाइबिटिक में डाक्टर सबसे पहले कहता है कि आप वजन कम करो। आप खाने पर कंट्रोल करो। आप मीठा ना खाओ। आप एक्सरसाइज करो। लेकिन ये सब कुछ जानते वे भी क्या हम करते हैं, ये सबसे बड़ी विडम बना है। तो दोस्तों, मैं चाहूंगा कि कल से ही आप ये स्टार्ट करें। और कल से भी क्यों आज से ही जिसना आज शाम को आप आएंगे ओफिस से थोड़ा सा खेलिए या इवनिंग वाक करिए। उसके बाद आप खाना खाएंगे। लंच कोशिश करें कि आठ वे से पहले पहले खालें। जो लेट आते हैं वो थोड़ा सा टाइम को शेडूल करें। सुबह जल्दी चले जाएं। शाम को जल्दी आ जाएं। जिससे के आठ वे तक खाना खालें। उसके बाद आप कम से कम एक से डेड़ किलोमेटर जरूर टह लें। फिर आप रात को दस साड़े दस बज़े तक सो जाएं। सुबह जल्दी उठें पांच बज़े, साड़े पांच बज़े। निवाया पानी जिसको ल्यूक वार्म वाटर बोलते हैं वो लें। और वो लेने के बाद आप फ्रेश होने जाएं। दीर किशंका से निवारन करिए। फिर आप अपना ब्रश औगरा करके एकसरसाइजीज का जो अभ्यान है योगा से शुरू करें। फिर मॉर्निंग वाक करें। और रिगरस ये मान के चले एक से डेड़ घंटा आपने अपने शरीर के लिए देना है। फिर आपने पिच्छा ब्रेकफास्ट किया। आप ब्रेकफास्ट में कोशिच करें। प्रॉंट हैं ना लें। हाफते में पंदा दिन में एक बार हो जाए तो चलेगा। तला हुआ बिलकुल ना ले। कॉर्न फ्लेक्स ले सकते हैं या कुछ भी आप फल फ्रूट्स जूस मिस्सी रोटी बहुत चीज़े हैं जो आप ले सकते हैं। उसके बाद आप निकल जाएए ओफिस के लिए। दोपैर को ग्यारा बज़े के आसपास ग्यारा साड़े ग्यारा बज़े आप सलाद ले लीजिए। सलाद में आप खीरा, ककड़ी और ये बीट रूट आती है ये लें। लोकल कोई भी मतलब सीजन फ्रूट ले सकते हैं। इस तरह आज की तारिक में अमरूद आ रहे हैं। आम का सेवन कम से कम करें। फिर आप करें दो बज़े अपना लंच, डेड़ से दो बज़े, एक बज़े भी कर सकते हैं। लंच में दो चपाती, डाल, दही रहे था। इस तरही चीज़े। मतलब घर में जो हमारी लेडिज हैं वो ये जरूर ध्यान रखें। कि किसी भी हालत में कम से कम तेल घी का प्रयोग करें। छोंक के समय सबजियों में। बिलकुल भी उपर कई जगे तुमें देखा है कि सबजी के उपर तेल ही तेल तेरता रहता है। जो मार्केट से मंगाते हैं अकसर। बिलकुल मना कर दें ऐसे खाने को। कि उसके बाद में आप कोशिश करें कि कम से कम पांसो मीटर से हजार मीटर यानि एक किलो मेटर घूम लें। तो कि से अने टेबल आफिस में चेयर पर फिर आप शाम को आए गार जैसा में बटाया वो शेदील को अपना ये खेलने का खाने का और थोड़ा थोड़ा हर दोड़ा हर दो गहंते में कुछ ने कुछ खाते रहिए। लेकिन तला हुआ ना खाएं मीठा ना खाएं और मैं आपको बता दूँ कि आप देखेंगे कि जब आपका वजन कम होना शुरू हो जाएगा आपका डियाबिटिक बढ़ना बेटर होना शुरू हो जाएगा और आप मापने पहले दिन और फिर हर हफ्ते आप इसको मेजर करत तो दोस्तों ये वीडियो में ये जो था ब्लोग लिखने का मेरा एक परपज था थू दिस वाइस कि मेरे जुम्मित्र हैं वो सारे हैलर्ट हो जाएए बीमारी बहुत बड़ी नहीं है लेकिन खतरनाक है कंट्रोल कर सकते हैं इसको लेकिन अगर हमारे अंदर पेशेंस होगी कि हमें कंट्रोल करना तभी कर पाएंगे अधरवाई डाक्टर्स भी बता बता अगर फेल हो जाते हैं रिजल्ट फेल होता है जो अपरवले को मनजूर होता है तो इसको आप ध्यान रखते हों आगे बढ़ें और हम इसको रिव्यू करेंगे एक महीने के बाद करीब थिए थिए